नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों UIDAI की बहुत ही बड़ी नियम, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है। अगर इस वीडियो को पूरा कंप्लीट नहीं देखते हैं तो आपके साथ इतना बड़ी प्रॉब्लम होने वाला है कि आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और आधार कार्ड में एक काम को कर लेना सभी के लिए ज़रूरी है। तो क्या इसका PROCESS है, क्या इसका प्रक्रिया है, सारा कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों यहाँ पे देखिए, पेपर कटिंग के अनुसार बताया गया है कि होटल में कमरा बुक कराते वक्त मास्क आधार कार्ड को करें प्रस्तुत। यहाँ पे देखिए बताया गया है कि होटल में कमरा बुक करते समय आपसे अक्सर अपनी पहचान वेरीफाई करने के लिए अनुरोध किया जाता है। इस स्थिति में आधार एक उपयोगी दस्तावेज के रूप में काम कर सकता है क्योंकि इसमें फोटो, पता, ईमेल, मोबाइल नंबर आदि शामिल होता है। पहचान वेरीफाई करने वाले कर्मचारियों के लिए पूर्ण आधार नंबर जानना अनिवार्य नहीं है। ऐसे मामलों में एक छिपा हुआ आधार उपयोगी हो सकता है क्योंकि यह आधार के पहले आठ नंबरों को छिपाता और अन्य सभी आवश्यक जानकारी जैसे पता आदि दिखाता है। इसे मास्क आधार कार्ड कहा जाता है। और यहाँ पे देखिए बताया गया कि अपनी आधार जानकारी को सुरक्षित रखने के लिए आपको यह जानने की आवश्यकता है कि आप कब छिपे हुए आधार का उपयोग कर सकते हैं और कब आपको अपना मूल आधार विवरण प्रदान करने की आवश्यकता है। UIDAI के नियमों के अनुसार केवल वेरीफाइड और लाइसेंस प्राप्त संस्थाओं को ही किसी खास उद्देश्य के लिए किसी व्यक्ति का आधार विवरण प्राप्त करने का अनुमति है। इसलिए होटल जैसी बिना लाइसेंस वाली संस्था आपका आधार एकत्र और संग्रहण नहीं कर सकती है। यानी कहने का मतलब यही है कि बिना लाइसेंस, बिना वेरीफाइड संस्थाओं में बिना मास्क वाला आधार कार्ड को यूज न करें, इससे आपके साथ बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो सकता है। उस जगह पे जो है कि आपको मास्क वाला आधार कार्ड को यूज करना है, जिससे आपके साथ किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अब हम बात करते हैं कि मास्क आधार कार्ड कैसा होता है, कैसे निकाला जाता है। चलिए सबसे पहले इसका डेमो हम दिखा देते हैं। उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना है एस एस यू पी, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। आधार कार्ड का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डाउनलोड आधार के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन दिया गया है आधार कार्ड को डाउनलोड करने का। तो चलिए यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं आधार नंबर वाले ऑप्शन को।
उसके बाद यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक बॉक्स दिया गया है, इसी बॉक्स पे सबसे पहले आपको टिक आउट करना है। इस बॉक्स पे अगर आप टिक आउट करते हैं तो मास्क वाला आधार कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं लिखा हुआ है do you want a masked Aadhaar, यानी मास्क आधार कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसी बॉक्स पे टिक आउट करना है। उसके बाद ओटीपी को फिलअप करना है, वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मास्क वाला आधार कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। चलिए इसको हम ओपन करते हैं। अब यहाँ पे देखिए पीडीएफ में पासवर्ड लगा हुआ है तो पासवर्ड में आपको टाइप करना है जो आपका आधार कार्ड पे नाम है, तो शुरुआत का अक्षर जो है कि आपको चार अक्षर आपको कैपिटल में टाइप करना है। उसके बाद जो आपका आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ होगा उसमें आपको बिना स्पेस दिए हुए ईयर्स को सिर्फ टाइप करना है। उसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो हमने यहाँ पे टाइप कर लिए, चलिए ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं मास्क आधार कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। तो बिना लाइसेंस वाले संस्थाओं पे इस प्रकार का आधार कार्ड को आपको इस्तेमाल करना है, जिससे आपके साथ किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी कहने का मतलब यही है कि जहां आपको लगता है कि अगर हम उसको आधार कार्ड देते हैं तो हमारे आधार कार्ड के साथ कुछ गलत करेगा, तो उस जगह पे जो है कि आपको मास्क आधार कार्ड को यूज करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज को और ध्यान रखना है, अगर आप किसी से आधार कार्ड ले रहे हैं आइडेंटिटी वेरीफाई करने के लिए तो सबसे पहले उसका जो है कि आधार कार्ड को चेक करना बहुत ही जरूरी है कि जो अगला व्यक्ति हमारे को आधार कार्ड दिया है ओरिजिनल दिया है या फिर डुप्लीकेट दिया है, क्योंकि अभी के डेट में बहुत ज़्यादा जो है कि डुप्लीकेट आधार कार्ड बनाकर बहुत ज़्यादा फ्रॉड कर रहा है। इसलिए सबसे पहले जो है कि उसको चेक करना होगा कि आधार कार्ड हमें जो दिया है ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट है। चेक करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है कि मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन करना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना है आधार क्यूआर स्कैनर। उसके बाद जैसे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से ऐप देखने के लिए मिल जाता है और ये ऐप जो है कि UIDAI का है। तो इस ऐप को सबसे पहले ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इस प्रकार से कैमरा यहाँ पे ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे सबसे पहले जो आपको आधार कार्ड दिया है उस आधार कार्ड में जो क्यूआर कोड दिया हुआ है उसका आधार कार्ड का क्यूआर कोड को स्कैन करना होगा। तो चलिए इस प्रकार से हम यहाँ पे क्यूआर कोड को स्कैन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्कैन हमने कर लिए हैं और यहाँ पे देखिए अगर आधार कार्ड का पूरा डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो जाता है, आधार कार्ड में अगर उसका फोटो यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारा कुछ अगर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है तो फिर आप समझ जाइए कि जो आपको आधार कार्ड दिया है वो आधार कार्ड ओरिजिनल है। और यहाँ पे अगर उसका कुछ डिटेल्स नहीं आता है फिर UIDAI के पोर्टल पे चले आना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है चेक आधार वैलिडिटी के ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब उसका यहाँ पे आधार नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
और इस प्रकार से आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट यहाँ पे हो जाता है तो फिर आप समझिए कि जो आपको आधार कार्ड दिया है उसका आधार कार्ड बिल्कुल ओरिजिनल है, किसी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और अगर यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे डिटेल शो नहीं हो रहा है, आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हो रहा है, तो फिर जो आपको आधार कार्ड दिया है उसका आधार कार्ड डुप्लीकेट है, आपके साथ फ्रॉड कर सकता है। तो किसी का आधार कार्ड लेने से पहले इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है।